जोस्तों कर आप इग्णो की स्टुएंट हो और आपके पास Economics सब्जेक्ट है तो आपके लिए हमने कोर्स डिजाइन कि हुए जो की BA Honours Economics के लिए BA General के लिए साथी साथ email Economics के लिए बनाये हुए जो कि आपको हमारी Application Vishnu Economics School में मिलेंगे वहाँ पर आपको वीडियो कोर्स के साथ साथ आपको जो नोट से वो भी मिलेंगे जो कि इगनो कि स्लेवर्स के एकॉर्डिंग है इसके अलावा पिछले सालों के कुश्ण पेपर भी हमने सॉल्ट कराए हुए तो यह सब कुछ आपको हमारी एप्लिकेशन विश्न एकनोमिक गिड़ जाता है और कि को अगर कोई एक गार कांजिवर्स करता है जैसे ऐसे के कॉन्टिटी के कुवांटिडिम को बढाता है उस से जो एकश्न सेटिसफेक्शन मिलेगा जैश्टे सेटशन מिलेगा वो लगताल घट्टा चला जाता है यानि के according to the law of diminishing marginal utility as consumer consume more and more unit of a commodity the marginal utility received from each successive unit goes diminishing इसकी क्या वज़ए वच्चो इसकी वज़ए यह होती है कि हमें किसी वस्तू को पाने की की इंटेंसिटी होती है यह कि जएकि आपनी पानी पीने की झीवरता है इच्छा है वह लगतार आपकी कम होती जले जाएगी पानी कीने के साथ साथ माली आपकी कॉफी पीने के इचाहे और आपको कम सेटिस्थेशन मिलेगा तो राइस को बनाने का इसके नाम याद रखिए का बच्चो फंडामेंटल ओफ सटिस्फेक्शन भी बोलते हैं या फंडामेंटल साइकलोजिकल लोगी कहते हैं तो बच्च एक्वनोमेक्स में जैसे डिमांड का लोग है सप्लाइ का लोग है कुछ बेसिक लोग है इसी तरीके से जो लो जो लॉप सब्सक्राइब होता है समान रूप से लागव होता है तो बच्च यह कि आपको कल्सेप्ट जो है उस समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं कि कुछ जीवन में बहुत इंपोर्टेंट होते हैं एक्चुली क्या होता है बिटा जब हम कोई लौ बनाते हैं कोई नियम मन जाता हूं लेकिन इसमें हमने एजंप्शन माना है कि सामाने ट्रैफिक रहेगा मेरी गाड़ी खड़ाब नहीं होगी मैं कार से जा रहा हूं तब ही यह लौ लाग होंगे यानि कि एजंप्शन किसी थियोरी के साथ जोड़े हुए चीज़े नहीं होती बलकि उस थियोरी म my reconnect of utility जाने कि जब हम कह रह Moscow रहें कि additional unit से मिलने वाला satisfaction गिरता चला जाएगा कि हम मान के चल रहे है कि जो भी Satisfaction मृम मिल रहा है जो भी साथ हम use कर रहे हैं उससे जो मिलनेवास satisfaction गिरता चला जाएगा तो यह आप याद रखिए का यानि कि हम नम्मर्स में यूटिलिटी को मैजर कर सकते हैं तभी तो हम कहीं कि कितना गिरा इसके लावा बच्छो रीजनेबल क्वांटिटी होने चाहिए ऐसा नहों कि कोई क्वांटिटी ऐसी हो जो आपकी डिजायर को और बढ़ा दे बहुत तेज पानी की इच्छा है लेकिन मुझे पानी पीने के लिए कप अफटी की जग तो जैसे मैं प्यूंगा मेरी जुट इंटेंशिटी है पानी पीने की वो और भढ़ जाएगी इसलिए यह जरूरी है कि जो क्वांटिटी है वह रीजने बनोनी चाहिए यारिक ऐस आप किसी कौन्टिटी को दे रहे हो और वह कौन्टिटी जो है वह बहुत ज्यादा कम हो तो रीजनेवल कौन्टिटी होगी तभी आप उस कंजेंशन करने से आपके सेटिस्फेक्शन में कमी देखने को मिलेगी इसके अलावा इसकी मानसे कंडिशन ठीक होनी चाहिए वह कि आइसक्रीम से पेट को नहीं भरा जा सकता इसके अलावा बच्छो continue कंजम्शन भी होना चाहिए continue कंजम्शन का मतलब है time lag नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं हो कि आपने कौफी मौर्निंग में भी और एक कौफी इवनिंग में भी आपका सैटिसफेक्शन लेबल तो बढ़ इसके अलावा हम एक कि यूटीटी को दूसरे के साथ मैच कर लए इसके आ तो definitely आपको दूसरी दाल जो कि मखन वाली होगी तड़के वाली होगी वो जब को ज़्यादा अच्छी लगेगी यानि कि लॉट तभी लाग होगा जब गुट्स जो है वो एक जैसी हो अगर गुट्स अलग अलग हैं तो आपको satisfaction का लेबल भी अलग अलग रहेगा तो यह सारे पॉइंट बच्चो आपको exam point of view से लिखने चाहिए इसके अलबा constant marginal utility of money यानि कि हिसमें हम यह मान के चल रहे हैं बच्चो कि marginal utility of money जो है वो constant है अगर मान लीजे marginal utility of money आपकी चेंज हो जाती है तो satisfaction level भी चेंज हो जाएगा यह आपको समझना चाहिए तो यह कुछ assumption ने जो आपको exam point of view से भी याद रखना है और explanation point of view से भी आपको याद रखना चाहिए इसके अलाब बच्चो हम डाइग्राम की बाते चाहिए एक और चीज हमने मान के चल रहे हैं आप एंपर जाने के हम यह मान के चल रहे हैं कि consumer की income जो है वो fix है और जो price है वो भी fix है त कि बहुत आसान डाइग्राम है कोई इतना मुस्किल डाइग्राम है नहीं जिसमें यह बताया हुआ है कि एक यूनिट आप goods यूज कर रहे हो तो आपकी जो मार्जल यूट्टी है वो 100 है जैसे आप दूसरी करोगे आपका satisfaction लेवल घटके 75 हो गया यानि कि सिंपल सी बात ह रहे हो चौकलेट का तीसरा यूज कर रहे हो चौता यूज कर रहे हो तो जैसे ऐसे आप ज्यादा चॉकलेट खाओगे आपका satisfaction लगाता घटता चला जाएगा और पांच भी पॉइंट पर आपका satisfaction जीरो हो गया इसको बोलते संतुष्टी का मिंदू पूर संतुष्टी हो गया इसका बीटा मतलब यह हुआ कि इस पॉइंट के बात अगर आप ज्यादा करते हो तो आपका जो हो जाएगी इसका मतलब अगर आप च्छटी यूटिलिटी उस करते हो चॉकलेट की ता को नेगटिव यूटिलिटी मिलेगी और साथी करोगे तो आपको और ज्यादा आपको दस्तो सकते हैं यहां कि हर चीज की लिमिट होती है एक लिमिट के बाद अगर आप उसका जादी रखोगे तो पॉजटेव मिलने की जगह आपको यह नेगटिव मिलेगा तो बच्छों देखिए हमारे कोश्चन का जो पॉइंट था पहला जिसमें हमने आपको बता रहे था कि एक्सप्रेंटी लॉप डिमिसिंग मार्जल यूटिलिटी हमने बता दिया अब हम बात करते एक्सेप्संस की तो बच्छों एक्सेप्संस उस केस में कहा जाएगा इस्टाइग्रम और टेबल को आप अपने आप एक्सप्रेंग कर लीजेगा बहुत एसान है ए एक्सेप्संस का मतलब होता है वो कंडिशन्स जब लॉफ डिमिसिंग मार्जल यूटिलिटी लागू नहीं होता देखिए ऐसा मैं तो नहीं कह सकता कि लॉफ डिमिसिंग मार्जल यूटिलिटी यूनिवर्सल लॉफ है साइंस की तरह हर जगे लागू होगा कुछ तो इस यूटिलिटी पहले बढ़े फिर घंदी जरूव होजाए तो यानिके एक सेप्सें लेगा जब आपकी यूटिलिटी बढ़े तो यह घ्रली कंडिशन देख रहा है जब आप ज्यादा यूटि यूटि यूश्ट करने से आपकी utility भी बढ़ेगी, यानि कि आप consume ज़्यादा करोगे और आपको ज़्यादा satisfaction मिलेगा, तो ऐसी होती है margin utility of money के बारे में, यानि कि money की tendency बच्चो इस तरीके की होती है, कि जिसके पास पैसा होता है, उसके लिए और ज़्यादा पैसा एकटा करने की लालच बढ़ जाती यानि कि this is not applicable when the commodity consume is money, since the marginal utility of money goes on increasing, as person get more and more money, लेकिन ये सभी पर लागू नहीं होता, कुछ व्यक्तियोपी लागू होगा, तो इस तरीके के लोग जो पैसे को खटा करने में लगे हुए है, उनको ज़्यादा पैसा मिलें से ज़्यादा satisfaction मिलेगा, इसके अलाबावा बढ़ जो बाहर कोई चीज़ है एंटिक चीज़ है कुछ लोगों को ऐसी चीज़ घटते करने का शौक होता है, जो एंटिक होती है तो जयसे-जैसे उसके पास ज्यादा स्बकती होंगि या जैसे-शेब्सके बढ़ाव कि इफुए या जैसे जैसे इसके पास अधी खटती होंग है रेया कलेक्शन ऐसी चीजों में लागू नहीं होता बच्छों यह लो यानि कि ऐसी चीजों में लो क्या होता है कि जब ज्यादा गुट्स होंगी तभी आपको ज्यादा सैटेस्फेक्शन मिलेगा तो यह सारे पॉइंट बच्छों आपको क्लियर करने चाहिए इसके अला की स्थिति में यह लागू नहीं होता इसके अलाव माली जो कोई व्यक्ति है विच्छों हो जाए एडिक्टेड हो जाए अब देखे कुछ लोग ऐसे होते जो ड्रक्स के सराब के सिगरेट के हैविच्छल है उनको खाना है कुछ लोग तमागू खाते अब देखे साफ हो देखेसा तो मैं आपको के बॉक्स पर कि इसको खाना हानी का रहा है कि यानि कि आ जहर भी खा रहा हो और खुद से भी खा रहे हो पैसा लेकिनि का रहा हो तो इसके अलबाभा बच्छों इस तरीक ऐसे कह सकते हो कि जो होमोजीनियस नहीं इस नहीं होती तभी यह लॉट नहीं होगा यानि कि अगर मालिजे पहली ज्यादा क्वालिटी की मिल जाए तो डेफिनिटली आपको दूसरी गुट से जादा साटिस्फेक्शन मिलेगा इसके अलावा बच्छो चेंज इंक अगर देखें कंज्यूमर की इंकम चेंज हो जाए तो डेफिनेटली ज्यूमर ज्यादा गुट्स को प्रेफर करेगा इस कंप्यर टू लेस्ट इनिके उसको ज्यादा यूटिलिटी मिलेगी तो ज्यादा ज्यादा ज्यूम्शन इन डिफरेंट पीरियर का क्या मतलब है ब ज्यादा जैसा अगर आपका इंट्रेस्ट लेकिन एक समय के बाद फिर वो उसका इंट्रस गिरने लग जाता है तो यह सारे पॉइंट है जिनको आप अच्छी तरीके से कवर कर सकते हो इसके अलावा चो यहां पर हम बात कर रहें जैंग इंपोर्टेंस की कि आखिरकर क्य का एंपोर्टेंस है लोव ओफ डियिसिंग मार्जल रुटलिटी के सबसे पहला है कि बएस अथर लॉव देखे बहुत सारे लाव और बने हुए जैसे लॉव डिमांड है इसके लाव लॉव वें आब कि मार्जल बेस पर ही बने हुए इसका लावा पबलीक प्लिक फाइन प्रजिटी का मतलब है कि जिस Ricky यंकम ज्यादा है कि जिसकी इंकम ज्यादा है वो लिए जादा तबी तो एक्विटी का आप जो प्रिंसीपल है वो लागू होगा यानि कि अगर अमीर और गरीब से भराबर आपको टेक्स ले लिया जाएगा तो जो टेक्स का बड़न वह गरीब पढ़ेगा अगर आप चाहते हो कि टेक्स का बड़न प्रोग्रेसिव रहे टेक्स का दोनों पर पड़े बराबर बराबर रुप से तो आपको अमीर से जादा पैसा लेना पड़ेगा इसका मतलब यह हुआ बच्चो कि अगर माली जे मेरे एक अजार रुपे गॉर्मेंट ले ले तो आप माली पर क्या फर्क पड़ रहा है एक अजार रुपे देने का तो यह बाते भी आपको समझनी पड़ेंगी इसलिए प्रोग्रेसिव टेक्स की हम बात करते हैं बच्चो इसके अलावा है दा बेसिस फॉर री डिस्टिब्यूशन ऑब वेल्थ पॉलिसी देकि गॉर्मेंट ऐसे बहुत सारे वेल्फेर प्रोग्राम चलाती है गॉर्मेंट पब्लिक वेल्फेर स्टेट यानि कि गॉर्मेंट जो है वो चंता के भले के लिए काम कर रहे होती है अब हम यह देखते हैं कि जब गॉर्मेंट यह डिसियन लेती है कि कहां इसकूल पॉड़के पहुंचाएं जाएं तो इस बाते भी आपको याद रखनी बढ़ेगी इस यह प्लेटियो लेकिन फिलाल मैं आपको यहां पर यह बताना चाहता हूं कि डायमंड और वाटर में डायमंड की ज्यादा है क्योंकि उसकी ज्यादा है यही पैरडॉक्स है या gelir ने कि होना ही है चाहिए था पुराने जमाने में जिसके यूस ज्यादा है जिसकी यूटिरिटी ज्यादा है उसके जधा प्राइस मिलना चाहिए था लेकिन एक्ष्वल में वाटर का बहुत भारा यूज है बेब पानी के बिना तो जिन्दा रही कीमत कम है दायमंड तो कोई कीमत ही नहीं सो कौन उचूंस जैनले तो इसकी पीछ उसकी पीछए किरेंगी समझाने का काम करता है Bitcoin करता है अलावा इसका प्र कि जौन Bridge चैनल तो इसका मतलब यहा कि जो यूज किया जाते हैं कितने यूज पूस्त किये जाएंगे उन फेक्टर का भी उसका भी जो बेस है वो यही लौ है तो बच्चों यह पॉइंट हमारे कवर होते लास्ट टॉपिक बचा हुआ है लास्ट पॉइंट बचा हुआ है कॉसे लॉप दिमनिसिंग मार्जल यूटिटी यानि कि आखिर का लॉप डिमन या बहुत एफट करने को त्यार हो जाओगी लेकिन एक बार आपको सेटिस्फेक्शन मिल गया एक बार अपने पानी पी लिया तो आप एफट नहीं कर रहे हो यानि कि आपको एफट करवा कौन रहा है आपको एफट करवा रहा है आपकी वांस आपकी यूटिलिटी क्यों कि जा सकती लेकिन किसी स्प्पेसिफिक मॉद्स की पूर्ति की जा सकती है आप परी की सब्जी तो खा सकते हो ऐसा तो नहीं कर सकते याप अपने सभी जगर होते के पूरी कर लो लेकिन कोई powerful को पूरा कर सकती हो इसी लिए उस स्पेस्टिफिक वांट से मिलने वाला जो सैडिस्ट्रेक्शन है वो गड़ जाता है इसके अलवा जो ऑल्टरनेटिव यूज ऑफ कमूडिटी देखिए एक कमूडिटी के बहुत सारी यूज होते हैं सबसे पहले कर दूमर उस कमूडिटी मतलब ज्यादा यूटिटी कम काम में कम साटिस्ट्रेक्शन यानि के कम यूटिटी इसी लिए एक साधन का प्रियोग और्टरनेटिव होने की वजह से भी लॉप डिमिसिंग लागू होता है इसके लावब पॉइंट और जो मैं इसमें जोड नहीं पाया वो था वो था फ आट्रिस्ट्रेक्शन मिलेगा वो रूटी से नहीं मिलेगा इसी लिए जब मैं ज्यादा से ज्यादा रूटी खाता हूं तो मेरी रूटी खाने की प्रति इच्छा जो है वह घटी चली जाती है तो बच्छों यह सारे के सारे पॉइंटे जो आप एक्जाम पॉंट हो भी झाल झाल